दोस्तो इस पक्षी के अंदर खासियत और कुछ प्रधान विश्षताई भी है ऑस्ट्रिज जिसे हिंदी में शुतुरमुर्ग के नाम से जाना जाता है दूसरे पक्षिया जैसे बुलाते हैं ये उस तरह नहीं बुला पाते बलकि कबुतर की तरह आवाज निकालते हैं ये आसमान में नहीं उड़ पाते क्योंकि इनका शरिर इनके पंखों से भारी होता है और दुर्भल भी और दूसरी और इनके पैर बहुत शक्तिशाली होते हैं और इसी शक्तिशाली पैरों से घंटों में 70 किलोमीटर तक दोड़ पाते हैं शुतुरमुर्ग 9 फूट तक लं मध्य हो जाएंगे एक समय ऐसा था जब शुतुरमुर्ग एशिया में भी देखा जाता था राजस्तान और मध्य प्रदेश में इनकी स्केलीटॉन भी पाई जा चुकी थी और यही सब स्केलीटॉन को देखकर अंदाजा लगाया जा चुका है कि ये पक्षी आज से 25,000 सा इनसानों के अतिरिक्त हस्तशेप का कारण हाला कि यह आकार में बहुत लंबे और शक्तिशाली होते हैं इन्हें कोई जंगली प्रानी जट से शिकार भी नहीं कर पाते उधारन स्वरुप इस क्लिप में देख सकते हैं कैसे शुतुरमुर्ग हाइना को भगा रहा है ये बस सक्त और कठोर होते हैं और इनके चार इंच तता और भी बड़े नाखुन भी होते हैं इनकी एक लात में 2000 पीएसाय शक्ति मौजुद है अर्थात इनके एक लातों से हाइना की हड्डियों को भी तोड़ सकती है हाला कि यह इतने जल्दी किसी पर हमला नहीं करते इनके साधी गर्म इलाके पर निवास कर पाते हैं और यहीं नहीं सहारा मरुभूमी के इलाकों में भी यह आराम के साथ ही रहते हैं इतने गर्म इलाकों में रहने से ज्यादा इनकी और एक खासियत यह है कि यह पानी की कमियों को सहे लेते हैं क्योंकि यह ज्यादा पानी नहीं पर ये जब छोटे होते है तब इने पानी की जरूरत ज्यादा होती है एक बार इस क्लिप को देख लीजिए एक मेल शुतर मुर्ग किसी जील में पानी पीने आया था और उसके साथ आने वाली फीमेल शुतर मुर्ग और उसके बच्चे काफी दूर इंतजार कर रहे थे ये मेल ऑस्ट्रीज इस जील के चारो और देखने आया था कि यहाँ कोई खत्रा है या नहीं जब खत्रा नहीं दिखता तब मेल ओस्ट्रीज फीमेल ओस्ट्रीज को इशारा कर देता है और धीरे धीरे फीमेल ओस्ट्रीज और अपने बच्चों को लेकर पानी पिने आ जाती है ये बच्चे अंडे से बाहर निकले हुए सिर्फ एक महीने ही हुआ था और कुछ दिनों में ही अपने माता पिता के साथ घूमने निकले थे और ये तो आप सब भी जानते ही है कि इनके अंडे प्रित्वी के सारे पक्षियों में से सबसे बड़े होते हैं और एक मूर्गी के अंडे से एक शुतुरमूर्ग का अंडा 24 गुना बड़ा होता है और ये ही नहीं ये मूर्गी के तुल्णा में एक शुतुरमूर्ग पच्चास गुना भारी भी होता है इसी वज़े से शुतुर्मुर्ग के बच्चे जब अंडों से निकलते हैं तो बड़े आउस्ट्रिश के सामने बहुत छोटे नजर आते हैं और इस अवस्था में अपने माता पीता के साथ ही उन्हें रहना पड़ता है क्योंकि कौन कब आकरमन कर बैठे इस वज़े से शुतुर्मुर्ग आकाराईतर में बड़े होने की वज़े से इन्हें कोई शिकारी प्रानी हमला नहीं कर पाते और इनके बच्चे काफी छोटी होने के वज़े से इन्हें जंगली जानवर बहुत आसानी से शिकार कर पाते हैं ये बच्चे कम पानी पीने की वज़े से इन्हें प्रती दिन पानी की जरुरत पढ़ती है और इनके छोटे मूँ होने की वज़े से ये कम पानी पीते हैं और वही दूसरी और अगर यही ओस्ट्रीज थोड़े बड़े हो जाए तो एक ही बार में 3-5 लीटर तक पानी पी सकते हैं इस वज़े से अगर उन्हें कुछ दिनों तक पानी भी ना मिले तो वह अच्छे से समय बिता लेते हैं अनिमल साइंटिस्टों का कहना है कि ऑस्ट्रीज दो से तीन हफ़तों तक बिना पानी पी रह सकते हैं और इसी समय के दौरान ऑस्ट्रीज अपने भोजन से निकलने वाले नमी के सहायता से अपने प्यास को बुझा सकती हैं और यह खाने में घास पतिया बीज छोटे-छोटे कीडे मकोडे और साप को खाते हैं ऑस्ट्रीज के लंबे पैर और गले सिर्फ शिकार से बचने में नहीं मदद करते बलकि गर्म इलाकों में रहनी की कॉमन अफ्रीकन ओस्ट्रीज और सुमाली ओस्ट्रीज इन दोनों में सरफ रंग और रूप में अंतर दिखता है वो भी बहुत कम परिमान में सुमाली ओस्ट्रीज अफ्रीका के नौर्थ में पाई जाती हैं और वही कॉमन ओस्ट्रीज अफ्रीका के सभी इलाकों में दे कर देते हैं और रुकने का नाम नहीं लेते इनके रफ्तार के सामने एक मात्र एक ही प्राणी है जो इन से टक्कर ले पाता है और वो है चीता चीता ही एक मात्र ऐसा प्राणी है जो ऑस्ट्रिश को शिकार कर पाते हैं पर एक अकेले चीता से शिकार करना संभव नहीं होता ज इन संख्याओं की चीता मिलकर अगर शिकार करें तो ऑस्ट्रिज आसानी से शिकार हो जाता है जब ऑस्ट्रिज जमीन पर गिल जाता है साथी साथ एक चीता उसके गले में काट लेता है चीता के साथ साथ लायन और हाइना को भी शिकार करते देखा गया है लेकिन ये सब शिक जाते हैं और इसी के साथ साथ कुछ लौजिक्स बाते भी मौजुद है कुछ लोगों का खहना है यह भागने के बदले जमीन पर अपने सिर को घुसा लेते हैं ताकि वो यह सोचते हैं कि शिकारी उसे देख नहीं पा रहे हैं पर यह सब बाते सारी अफवा हैं लेकिन वास् शुतरमुर्ग अंडे देने के ठीक देड महीनों के बाद अंडे से बच्छे निकलते हैं और उसके पहले जब तक बच्चे ना निकले तब तक मादा और पूरुस जमीन परसीर को घुशा कर अंडों को घुमाते रहते हैं और आउस्ट्रिश को अपने रफ्तार पर अत्य नहीं कर पाएंगे एक समय ऐसा था जब उस्ट्रेलिया में शुतुर्मूर्ग की गाड़ी हुआ करती थी और यहीं नहीं इस गाड़ियों से कॉंपुटिशन भी कराया जाता था और यह एक घंटे में 50 किलोमीटर तक दोड़ पाते थे रिसर्चसों का मानना है कि एक दिन में 300 किलोमीटर तक दोड़ लेते थे और इसी रूप में अगर घोडों की तुलना की जाए तो घोड़े एक दिन में 50 से 60 किलोमीटर तक दोड़ पाते थे इसे आप सभी तो अंदाजा कर ही सकते हैं कि ओस्ट्रिच कितने रफ्तार में दोड़ता है हाला की घोडों की तुलना में ओस्ट्रिच की बुद्धी बहुत कम होती है क्योंकि इनका सिर बहुत छोटा होता है और इनकी ब्रेन भी बहुत छोटी होती है कम बुध्धी के होने के वज़े से उन्हें ट्रांसपोर्ट के रूप में व्यवयहार किया जाता था पर उन्हें कंट्रोल में रखना बहुत मुश्किल था जिस वज़े से और स्ट्रेच ट्रांसपोर्ट धीरे-धीरे कम होने लगी थी दोस्तो आज की वीडियो यही तक अगर वीडियो का अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स को भी शेयर करें अगर इस बारे में आप कुछ बताना चाहते हो तो नीचे कॉमेंट करके जरूर बता सकते हैं आप लोगों में से अगर कोई हमारे ने वीवर से तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिये हुए बल आइकन को प्रेस करें और आल पर सेट करें ताकि अप्लोड होने के तुरंद बाद आप लोगों के पास नॉटिफिकेशन जा सकें सब्सक्राइब कर दो अप्लोड जाहत।